teen manthric पार्ट 8 ए। उस उत्ताल तरंग को देख महामांत्रिक पद्मपाद घबराकर पीछे हट गया। यह देखकर पिंगल को आश्चर्य हुआ। वह पद्मपाद के पास में खड़े होकर उस प्रवाह की ओर देखते हुए बोला, पद्मपाद, अब सारे संसार को अपनी मुट्ठी में रखने की अनुपम शक्तियाँ हमारे साथ है। ऐसी हालत में इन तरंगों को देखकर हमें डरने की क्या ज़रूरत है? पिंगल का सवाल सुनकर पद्मपाद थोड़ा आश्वस्त हुआ। पद्मपाद पिंगल की ओर मुड़कर उसके कंधे पर प्यार से थपकी देते हुए बोला, पिंगल, तुमने एक सत्य की ओर इशारा किया। यह बात सही है कि दुनिया भर की शक्तियों पर विजय पाने के उपकरण हमारे हाथों में सुरक्षित है, लेकिन इससे भी बढ़कर तुम जैसे वीर युवक के होते हुए मुझे किसी से डरने की सचमुच कोई ज़रूरत नहीं है। तुम कोई मंत्रतंत्र नहीं जानते हो, फिर भी तुमने जो साहस और पराक्रम का परिचय दिया वह अद्भुत और अपूर्व है। तुम जैसे पराक्रमी इस संसार में विरले ही होते हैं। दरअसल बात यह है कि मैं उस नदी गर्भ से ऊपर उठे फव्वारों को देखकर डरता नहीं हूँ। लेकिन यूँ कहकर उसने फिर नदी गर्भ की ओर नज़र दौड़ाई। आप संकोच क्यों करते हैं? मैं तो आपका अनुचर हूँ, आपकी सहायता करने के लिए आया हूँ, इसलिए मेरे सामने आपको कुछ छिपाने की आवश्यकता नहीं है। यदि मैं आपकी इस समस्या को हल करने में हाथ बटा सका तो इससे बढ़कर मेरे लिए प्रसन्नता की बात और कुछ नहीं है। इसलिए आप असली बात बताइए, पिंगल ने कहा। महामाया से हमने सारी अद्भुत शक्तियाँ प्राप्त कर ली है। इसके कारण इस भल्लूक प्रदेश में इसके पूर्व जो दुष्ट शक्तियाँ स्वेच्छापूर्वक विहार करती थी उन्हें दुर्बल और नष्ट हो जाना चाहिए, लेकिन ऐसा न होकर ये शक्तियाँ और प्रचंड रूप धारण कर हमारे सामने आ रही है। इसका कारण अभी तक मेरी समझ में नहीं आया। यही मेरे लिए चिंता का विषय है। पिंगल के मन में सहसा कोई उपाय नहीं सूझा। उसने एक भोले बालक की तरह अपना सिर हिला दिया। पद्मपाद कुछ कहने को था, इसी बीच उस प्रवाह के ऊपर तरह तरह की भयंकर आकृतियां प्रत्यक्ष होकर लड़ने लगी। वह एक भयंकर दृश्य था। उसे देखते ही उसकी हिम्मत जवाब देने लगी। उस दृश्य को देख पिंगल एकदम कांप उठा और पूछा, पद्मपाद, इस वक्त हमारा कर्तव्य क्या है? मैंने ऐसी भयंकर और विकृत आकृतियां इसके पहले कभी नहीं देखी है, इसलिए अचानक ऐसे दृश्य को देख सहम जाना स्वाभाविक था। हमने जो अब तक महान शक्तिशाली अस्त्रों का प्रयोग किया है।
क्या इन पर भी उनका प्रयोग करना होगा? पद्मपाद पल भर के लिए सर झुकाकर मौन रहा। फिर पिंगल की ओर देखते हुए बोला, अब तक इन पर नियंत्रण रखने वाले महामाई की समाधि तक हम पहुँच चुके हैं। उसकी शक्तियाँ भी हमारे अधीन आ गई है। इसलिए अब इन दुष्ट पिशाचों के दल का कोई नेता नहीं है। ये सब नेतृत्व के लिए लड़ रही है। इन पर नियंत्रण करना इस वक्त हमारे लिए आवश्यक ही नहीं, बल्कि अनिवार्य है। इसी बात पर मैं विचार कर रहा हूँ। सुनो, अब हमें एक काम करना होगा। तुम भल्लूक केतु को भूल तो नहीं गए हो ना? ओह, भल्लूक केतु की बात मैं कैसे भूल सकता हूँ? एक ज़माने में वह इस पर्वत प्रदेश का अधिपति था। हमने उसे वचन भी दिया है कि लौटती यात्रा में उसे लोह की हथकड़ियों से मुक्त करेंगे। हमें अपने वचन का पालन करना होगा। क्या तुमने इसके बारे में कोई उपाय सोचा या नहीं? पिंगल ने कहा। ओ, यह बात है। हमने उसे जो वादा किया है उसे पूरा करने के लिए यही एक अच्छा मौका है। यदि इस भल्लूक पर्वत प्रदेश का कोई अधिपति न हो तो यहाँ के छोटे बड़े सभी भूत पिशाच आपस में लड़ते हुए इस प्रदेश में उत्पात मचाएंगे। इसलिए हम इन दुष्ट शक्तियों पर राज्य करने का अधिकार भल्लूक केतु को सौंप देंगे। वही इन भूत पिशाचों पर नियंत्रण करेगा। इस तरह हमारी एक जटिल समस्या अपने आप हल हो जाएगी। पद्मपाद ने कहा, यह तो बड़ा अच्छा उपाय है, ऐसा ही कीजिए। पिंगल ने पद्मपाद के साथ अपनी सहमति व्यक्त की। अब तुम जल्दी ही यहाँ से निकल पड़ो। उस जंगल के सरोवर वाले प्रदेश को तुम जानते ही हो। वहीं पर भल्लूक केतु बंदी है। उसे बंधन मुक्त करके यहाँ पर ले आओ, फिर आगे की बात सोच लेंगे। पद्मपाद ने आदेश दिया। पद्मपाद अपनी कमर में से रत्न खचित मूठ वाली तलवार निकालकर पिंगल के हाथ में देते हुए बोला, तुम इस तलवार की मदद से उसके समीप पहुंचे बिना उसकी हथकड़ियों को तोड़ सकते हो। यह पिशाच गधा तुम्हारा वाहन बना रहेगा। यूं कहकर पद्मपाद ने गदा को हवा में लहराया। दूसरे ही क्षण पृथ्वी को फटता हुआ पिशाच वाला गधा पृथ्वी के भीतर से बाहर कूद पड़ा। पिंगल महामाई की तलवार हाथ में धारण करके गधे पर सवार हुआ। गधा हवा में उड़ा। जंगल, पहाड़ और नदियों को पार करते हुए थोड़ी ही देर में पिंगल उस प्रदेश में पहुंचा जहां पर भल्लूक केतु बंदी बनाया गया था। रत्नखचित तलवार को हाथ में लिए गधे पर सवार पिंगल को देखते ही भल्लूक केतु जोर से कराह उठा और चिल्लाने लगा, प्रभु, मुझे बचाइए, लोहे की श्रृंखलाओं को तोड़कर पुण्य कमाइए, मुझको इन बंधनों से मुक्त कीजिए, मैं आपका दास बन जाऊंगा। फिर क्या, आप मुझको जो भी आदेश देंगे उसका मैं तत्काल ईमानदारी से पालन करूंगा। पिंगल हंसते हुए गधे पर से सरोवर के किनारे उतर पड़ा और बोला, भल्लूक केतु, तुम मुझे जानते हो, मेरा नाम पिंगल है। ओ, आप पिंगल हैं, मुझे याद आया। महामाया की समाधि पर हमला करने वाले महामांत्रिक पद्मपाद आपके गुरु हैं ना? भल्लूक केतु ने कहा। हाँ हाँ, तुम्हारी स्मरण शक्ति प्रशंसा के योग्य है, पिंगल ने कहा।